Question number three, prove that the greatest integer function f such that r goes to R given by f x is equal to x is neither one one nor one two, where x denotes the greatest integer less than or equal to x। हमें ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन दे रखा है f x equal to x, जो ना तो वन वन फंक्शन देता है और ना ही ऑन टू फंक्शन देता है, और जो ये एक्स दे रखा है ये हमें ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन लेकर चलना है। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन होता क्या है, तो देखो आपने नंबर लाइन तो ज़रूर देखी होगी, ये होता है ज़ीरो वन टू थ्री। इसी तरह से ये नेगेटिव वैल्यू होती है minus one minus two minus three, इस तरीके से वैल्यूज़ चलती हैं। अब ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का मतलब क्या है, f x is equal to ये एक्स दे रखा है। अब यहाँ पर मान लो इस एक्स की वैल्यू अगर आप 1.1 पुट करते हो तो 1.1 लाई करेगा एक और दो के बीच में, यानी कि कहीं यहाँ पर, ओके, दो, एक और दो के बीच में। तो ये जो रिज़ल्ट देगा y के अंदर, ये एफ एक्स के अंदर जो रिज़ल्ट बना के देगा वो वन बनाकर देगा, मतलब ये 1.1 जो पॉइंट है उसको खा जाएगा, पॉइंट वन को खा जाएगा, रिज़ल्ट देगा ओनली वन। ये होता है ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। अगर मान लो आप यहाँ पर 1.5 यहाँ पर पुट करते हो तो x की वैल्यू, तो y की वैल्यू फिर भी ये वन ही देगा। अगर मान लो आप इसकी वैल्यू 1.9 पुट करते हो फिर भी y की वैल्यू वन ही देगा। जैसे ही आपने x की वैल्यू टू से थोड़ी सी बड़ी रखी, मान लो 2.01 जो कहीं यहाँ होगा, ओके, दो और तीन के बीच में रख दी, दो से थोड़ी सी बड़ी यहाँ पे आ गई, ओके, तो ये हमें वैल्यू जो देगा वो टू देगा, दो और तीन के बीच में जो भी वैल्यूज़ आएंगी तो वो हमें टू वैल्यू देगा। एक और दो के बीच में जो वैल्यू होगी वो हमें वन देगा। ज़ीरो और माइनस वन के बीच में जो वैल्यू होगी तो वो हमें माइनस वन देगा। माइनस वन और माइनस टू के बीच में जो भी वैल्यू आएगी उसमें माइनस टू देगा। ऐसे वैल्यू देता है ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। तो अब सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हमें दो ओव्यूल, हमें जो वैल्यूज़ पुट करनी है f such that real values put करनी है और रियल वैल्यूज़ ही हमारा रिजल्ट आना चाहिए। इसका मतलब ये है और फंक्शन जो यूज़ करना है हमें f x is equal to, function जो यूज़ करना है f x is equal to greatest integer function x, इसके लिए हमें करना पड़ेगा दो ओव्यूल, यहाँ पे दो ओव्यूल बनाने पड़ेंगे। अब मान लो हमने यहाँ पर 1.1 पुट किया तो इमेज बनेगी 1, ओके। फिर मान लो हमने 1.5 पुट किया तब भी इमेज बनेगी 1। फिर 1.9 पुट किया तब भी इमेज बनेगी 1। फिर 2.01 पुट किया तब इमेज बन रही है 2, और 2.9 पुट करने के बाद भी इमेज बनेगी 2। तो यहाँ पर डोमेन अलग-अलग, डोमेन अलग-अलग पुट कर रहे हैं, बट इमेज इन वैल्यूज़ की सेम आई है। इन दो वैल्यूज़ की, अ, इन तीन वैल्यूज़ की सेम इमेज आ गई और इन दो वैल्यूज़ की सेम इमेज आ गई, तो यूनिक इमेज नहीं बनी। अब यूनिक इमेज जब हमारी फॉर्म नहीं होती तो हम उसे वन वन फंक्शन नहीं कह सकते, इंजेक्टिव नहीं होगा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे रियल वैल्यूज़ ही यहाँ पर पुट करनी है और रियल वैल्यूज़ ही हमें मिल रही है, बट हमें यूनिक इमेज नहीं मिल रही है। तो यहाँ पे लिखेंगे for every unique domain image is not unique, so it's not one one function. अब हमें not on to भी प्रूव करना है, ओके। यहाँ पे लिखना है not on to, हाँ, तो not on to भी हमें प्रूव करना है कि ये ऑन टू फंक्शन नहीं है। तो ऑन टू के लिए हमें चेक करना होता है जो को डोमेन होती है वो रेंज के इक्वल है, तो हम कह सकते हैं ये ऑन टू है। तो इस फंक्शन के अंदर को डोमेन है, को डोमेन, अ, लिखते हुए आपको करना है जो ये दे रखा है आर गोज टू, अ, ये रहा आर गोज टू आर, ये होती है डोमेन और ये होती है को डोमेन। को डोमेन में रियल वैल्यूज़ आएंगी, ये हमारा को डोमेन है, इसमें रियल वैल्यूज़ आएंगी। तो यहाँ पे वैल्यूज़ आएंगी, क्या क्या आ सकती हैं, ज़ीरो प्लस माइनस लिखा है ना यहाँ पर, सॉरी, हाँ ये रहा zero plus minus one plus minus two, root की टर्म्स भी आएंगी, root two, root three, fractional values भी आएंगी, one by two, one by three, इस तरीके से बहुत सारी वैल्यूज़ आएंगी। बट जो इमेज आई है, रेंज आई है, उसमें होगा रेंज के अंदर राउंड ऑफ वैल्यूज़ आ रही हैं। 1.1 पे भी 1 है, 1.5 पे भी 1 है, 1 पॉइंट ये रहा 1.9 पे भी 1 है। तो इनकी एक सिंगल सिंगल इमेज बन रही है, 1 2 3, ओके।
वन टू थ्री इस तरीके से हमें वैल्यूज़ दे दी है। नेगेटिव वैल्यू भी दी जा सकती है minus one minus two minus three, but जो ये फ्रैक्शनल वैल्यू है वन बाय टू है, जैसे ज़ीरो पॉइंट पाँच होगा, इसका मतलब तो वो वन पॉइंट टू को ज़ीरो बना के दे देगा, जो यहाँ पर कभी भी नहीं आएगा। तो इसका मतलब जो रेंज है वो सबसेट है कोडोमेन की, इक्वल नहीं है। So it's not onto function. तो ये फंक्शन ऑन टू नहीं है, बस ये ही हमें प्रूव करना था।